जब भी दो देशों के बीच सामान एक्सपोर्ट या इंपोर्ट किया जाता है तो सामान ले जाने के लिए तीन ही मेजर तरीकों का इस्तेमाल किया जाता है। या तो सामान ट्रेन से आता है, या प्लेन से आता है, या फिर आता है Ship से। और जब सामान Ship के थ्रू आता है तब वो आता है बड़े बड़े बॉक्सेस के अंदर रखकर। अब यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि समुद्र के अंदर तो बहुत भयंकर भयंकर तूफान आते हैं, जिसकी वजह से ये आगे पीछे दाएं बाएं कई जगह से हिलते रहते हैं, लेकिन फिर भी ये बॉक्स नीचे क्यों नहीं गिरते हैं? इसका जवाब होता है बॉक्स के डिज़ाइनिंग के अंदर। बहुत गजब की जानकारी देने वाले वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। एक्चुअल में इन कंटेनर के चारों ओरों पर एक तरह का अलग डिज़ाइन बनाया जाता है। इसमें ओवल शेप के होल होते हैं और इन कंटेनर को एक के ऊपर एक रखा जाता है, इस तरीके से कि एक के ऊपर एक अलाइन हो जाए। इस वजह से कितना भी Ship हिले ये कंटेनर गिरते नहीं हैं।